तो स्वागत है साथियों आप सभी का Study Exam Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम में बहुत सारे मित्र ये सोच रहे हैं कि इस बार कितनी कट ऑफ जाने वाली है, हमारे कितने नंबर आ रहे हैं कि हम फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दें। तो साथियों मैं बता दूं कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल एग्जाम के बारे में आप मैं पूरी डिटेल आज देने वाला हूं, कितनी इसकी कट ऑफ रहने वाली है, किस लेवल तक अपना पेपर हुआ था। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये मेरा कोई भी मित्र जो किसी भी government exams के आगे और तैयारी करना चाहता है तो उसके लिए बहुत ही बड़ी यहाँ पर खुशखबरी है कि Unacademy के ऊपर तेरह दिसंबर से सत्ताईस दिसंबर तक यहाँ पर मॉक टेस्ट यहाँ पर चल रहा है, जिसके अंदर आप सारे के सारे किसी भी सब्जेक्ट का यहाँ पर टेस्ट दे सकते हैं और अपना स्वयं का आंकलन कर सकते हैं। साथ में आपको यहाँ पर फ्री क्लास देखने को मिलेगी, इसलिए Unacademy ऐप को प्ले स्टोर के माध्यम से डाउनलोड करें। इसका लिंक आपको नीचे Description बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ उस पर यदि आप एक कोड डालते हो STUDYEXAM10, जो कि सारा आपको बड़े अक्षरों में डालना है, कैपिटल में डालना है, इसको डालने के बाद आपको सारी यहाँ पर क्लासें फ्री मिलेगी देखने को और साथ में आपको test series में मिलेगी। इसलिए Unacademy ऐप को डाउनलोड करना ना भूलें। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम हुआ, यहाँ पर पेपर का हमने लेवल देखा कि पेपर काफ़ी अच्छे लेवल तक यहाँ पर देखने को मिला। इतना सरल इजी भी पेपर नहीं था जितना कि पिछली बार पेपर हुआ था। इसलिए बहुत सारे मित्र पिछली बार जो मेरिट गई थी उस मेरिट के अनुसार अकॉर्डिंग ही यहाँ पर सोच रहे हैं कि उतनी ही यहाँ पर मेरिट इस बार जाने वाली है और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर तैयारी करने की सोच रहे हैं। तो मैं उन सभी साथियों को बता दूं कि साथियों इस बार पिछली वाले जितना पेपर यहाँ पर सरल नहीं हुआ था, इसलिए इस बार मेरिट उतनी हाई नहीं जाएगी। अब यहाँ पर बहुत सारे मित्र बोल रहे हैं कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल इस प्रकार फर्जीवाड़ा हुआ है, ये हुआ है, वो हुआ है। ऐसी इन सभी बातों पर मैं कुछ भी नहीं बोलना चाहूँगा कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। इससे पहले यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली न्यूज़ और नोटिस आपको सबसे पहले मिल सके। अब कितने नंबर पर आपको फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए, देखो साथियों यदि आपके नंबर थोड़े बहुत कम भी आ रहे हैं तो भी आपको दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि इसकी जो फिजिकल है वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर इतना नॉर्मल या सरल नहीं होता है। इसलिए जो ज़्यादा तैयारी करने वाले स्टूडेंट है वो ज़्यादा फिजिकल पर ध्यान नहीं देते हैं और वो दौड़ के अंदर वो फिजिकल के अंदर बाहर हो जाते हैं। फिजिकल और मेडिकल दिल्ली पुलिस का काफ़ी यहाँ पर टफ देखने को मिलता है, इसलिए आपको फिजिकल की तैयारी अभी से ही स्टार्ट कर देनी चाहिए। अब बोलेंगे कितने नंबर पर हम फिजिकल की तैयारी करें, तो मैं आपको यहाँ पर स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि जितने भी मेरी यहाँ पर फीमेल कैटेगरी के हैं, फीमेल की यदि मैं बात करूँ, यदि कोई फीमेल कैटेगरी की है उसके मान लो यहाँ पर 65 प्लस नंबर है, जिसके 65 प्लस नंबर आ रहे हैं, या सिक्सटी, सिक्सटी या 65 प्लस नंबर जिस भी फीमेल कैटेगरी में जिस किसी भी बालिका के यदि आ रहे हैं तो उसको फिजिकल की यहाँ पर तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की।
अब यदि मेल कैटेगरी की बात करें कि मेल कैटेगरी में हम क्या करें, यदि मेल कैटेगरी की मैं बात करूं तो जिस भी मित्र के सत्तर प्लस है, जिस भी मित्र मित्र के सत्तर प्लस यदि नंबर आ रहे हैं तो उस मित्र को यहाँ पर फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि फिजिकल की रिजल्ट आने के बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा तैयारी करने का। और दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का मैं बता दूं, फिजिकल बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर इतना ईजी नहीं होता है दोस्तों, फिजिकल और मेडिकल। बाद में आप सोचोगे कि अब फिजिकल हम दौड़ कर लेंगे तो आपसे फिजिकल क्लियर नहीं होगा, क्योंकि इसका फिजिकल इतना आसान नहीं होता है। जितना इसका पेपर टफ है उतना ही यहाँ पर इसका फिजिकल ही टफ होता है। इसलिए आप फिजिकल की तैयारी यहाँ पर ज़रूर स्टार्ट करें। अधिक जानकारी के लिए नीचे कमेंट करके आप भी आप पूछ सकते हैं। हमारा टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा।